पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर वसीम अक्रम ने भारत और आस्ट्रेलिया के बीच होने वाली टेस्ट सीरीज को लेकर अपनी राय रखी है अक्रम ने कहा भारती टीम के पास आस्ट्रेलिया पे टेस्ट सीरीज जीतने का बड़ा मौका होगा मुझूद ऑस्ट्रेलियाई टीम के पास अभी अनुभव कम है अगर भारते गेंद बास शुरुआत में विकेड लेने में काम्याब रहते हैं तो भारत के लिए काम असान हो जाएगा हाला कि गेंद बासों के लिए ऑस्ट्रेलिया पीचो पर विकेड लेना असान नहीं होगा तो छाल भरी पीचो पर गेंद बास कुछ अलग परियोग करने के चक्तर में अकसर अपना लेक हो देते हैं पाकिस्तान की टीम जब ऑस्ट्रेलिया इदोरे पर गई थी तो उन्होंने ऐसी ही गलती की थी भारते के इंद बासों को इसी गलती से बच नहोंगा बल्ले बाद ऐसी पीचो पर शॉट गेंदों की उमीद दधिक करता है ऐसे में जस्परीद बुम्रा और भुमनेश्वर कुमार को एक प्लान के थेत गेंद बाजी करनी होगी वही पाकिस्तान और भारत के मुकाबले के दोरान खिलाडियों को प्रेशर को लेकर अकरम ने कहा एक दुम काबलों से आप इस चीज़ का अंदाजा नहीं लगा सकते अगर दोनों ही टीमों की बीच कोई सीरीज के लिजाए तो शायद खिलाडी दबाव की परिस्थीती तो समझ पाए अकरम ने विराट कॉली की चमकर पर शञत की और उमीर जधाई की टैस सीरीज के दुरान भी कोली के बले सदन निकलेंगे अब देखना होगा अकरम की ईस सिला भारते के इन बाजू के कितने काम आती है अगर आपको एक खबर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेर ज़रूर करती चेगा फिकेट की पलबल की अपडेट्स के लिए आप देखते रहें है हेडलाइन से स्पोर्ट्स